Hello students, a very good afternoon to all of you. स्वागत है आप सभी का Testbook SuperCoaching Banking channel पर। सो, जितने भी लोग हमारे साथ कनेक्ट हुए हैं, एक बार फटाफट से आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, जिससे और भी लोग हमारे साथ कनेक्ट हो सकें। एंड जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले बताया था कि आज तीन बजे हम लोग डिस्कस करेंगे Asian Games के बारे में। कंप्लीट जितने भी इससे रिलेटेड एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन है उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। पहले कुछ हम लोग इसके फैक्ट्स को डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो हमें मालूम होना चाहिए, हम उसको डिस्कस करेंगे। एंड then finally हम लोग क्वेश्चन आंसर करेंगे। तो स्टार्टिंग से लेके एंड तक आप लोग हमारे साथ जुड़े रहिएगा। So once again a very good afternoon everyone. Good afternoon Harshita, good afternoon Sonali, everyone very good afternoon. तो सेशन को स्टार्ट करने से पहले एक बार आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। ओके, चलिए, तो जब तक और लोग हमारे साथ कनेक्ट हो रहे हैं तब तक थोड़ा सा आपको एक बार अपडेट कर दें कि क्लास के पीडीएफ के लिए आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप पर कनेक्ट हो सकते हैं, that is Priya ma'am Testbook. मेरा जो टेलीग्राम ग्रुप है Priya Ma'am Testbook, यहाँ पर आप ज्वाइन कर लीजिए। आपको सभी क्लासेस की पीडीएफ यहाँ पर मिल जाएंगी। कोई भी आपको डाउट है तो आप उसको पूछ सकते हैं, है ना। आप डायरेक्टली मुझसे इंटरेक्ट कर सकते हैं। क्विजेस, पोल्स सब कुछ यहाँ पर क्रिएट किया जाएगा। तो उसके लिए आपको मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना है, that is Priya ma'am Testbook. ठीक है, चलिए हर्षिता, नोबेल प्राइज वाली जो क्लास है एक्चुअली उसका जो टाइम है वो थोड़ा सा चेंज हो गया है, है ना। जैसे ही टाइम फिक्स हो जाएगा मैं तुरंत आप लोगों को अपडेट कर दूंगी। ग्रुप में मैं लिंक शेयर कर दूंगी तो आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। ठीक है, अभी टाइम नहीं, एक बजे क्लास नहीं हुई है, है ना। अगर होती तो मैं लिंक शेयर कर देती। एक्चुअली वो टाइम थोड़ा सा उसका चेंज हो गया है तो मैं आप लोगों को अपडेट कर दूंगी। बस ग्रुप में आप लोग अपडेट रहिएगा। जैसे ही वो इवेंट हमारा फाइनल होगा कि कितने बजे होना है, तुरंत मैं आप लोगों को लिंक शेयर कर दूंगी। ओके, don't worry. और बहुत अच्छे से हम लोग उसको कवर करने वाले हैं ट्रिक के साथ। ट्रिक से आज ही हम याद कर लेंगे कि इस बार नोबेल प्राइज किसको किसको मिला है और कैसे याद होगा। तो वो क्लास आप लोग मत मिस करिएगा, क्योंकि अगर मिस कर दिया तो फिर ट्रिक आप लोग फिर समझ नहीं पाएंगे, है ना। ओके, चलिए, तो अब हम बात करते हैं Asian Games की। पहले कुछ फैक्ट्स हम लोग समझ लेते हैं एंड then हम लोग क्वेश्चन आंसर करेंगे। Okay, so once again a very good afternoon everyone. अगर हम एशियन गेम की बात करें तो ऑलरेडी मैंने आपको बताया था इसको हम एशियाड के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, तो एशियन गेम ये एशियाड गेम के नाम से भी जाना जाता है और ये कॉन्टिनेंटल मल्टी स्पोर्ट इवेंट है जिसको हर चार साल पे, है ना, एवरी फोर्थ ईयर पर इसको क्या किया जाता है, कंडक्ट कराया जाता है। तो पहला पॉइंट ये हो गया कि जो एशियन गेम है इसको हम एक और नाम से जानते हैं और वो क्या है, वो है एशियाड। लिखने से बेटर है मैं हाईलाइट कर दूं तो आप लोगों के लिए ज़्यादा ईजी रहेगा। ठीक है, तो एशियन गेम, जो एशियन गेम है इसको हम और किस नाम से जानते हैं, इसको हम एशियाड के नाम से जानते हैं। पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, ये हर चार साल पे ऑर्गेनाइज किया जाता है। So it is a continental multi sport event held every fourth year, है ना, हर चार साल पे इसको कंडक्ट कराया जाता है। ये जो गेम है इसको रेगुलेट किया जाता था by the Asian Games Federation from the first games in New Delhi India in 1951। जो पहला गेम हुआ था इंडिया के न्यू दिल्ली में हुआ था 1951 में, तब से लेके 1978 तक जो ये Asian Games हुआ था इसको कौन रेगुलेट करता था? Asian Games फेडरेशन के द्वारा इसको रेगुलेट किया जाता था। ओके, सिंस द 1982, 1982 गेम से इसको ऑर्गेनाइज किया गया किसके द्वारा? ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया के द्वारा। ठीक है, Asian Games फेडरेशन से अलग होने के बाद इसको ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया के द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाने लगा। और ये जो गेम है, है ना, इसको रिकॉग्नाइज किया जाता है by the International Olympic Committee. International Olympic Committee के द्वारा इसको रिकॉग्नाइज किया जाता है। और ये सेकेंड लार्जेस्ट मल्टी स्पोर्ट है। अगर ये सेकेंड लार्जेस्ट मल्टी स्पोर्ट है तो लार्जेस्ट मल्टी स्पोर्ट इवेंट कौन सा है? ये second largest multi sport event है, तो सबसे लार्जेस्ट कौन सा है? ओलंपिक गेम। ये तो आप लोगों को पता होगा कि ओलंपिक गेम ये लार्जेस्ट मल्टी स्पोर्ट इवेंट है और सेकेंड लार्जेस्ट कौन सा है? Asian Games. Is that clear? देखिए आपके जो भी एग्जाम्स होते हैं आप मिनिमम सिक्स मंथ मान के चलिए, है ना, कि मिनिमम सिक्स मंथ का तो आपको पढ़ना ही है। यहाँ तक समझ में आ गया? ये सारी चीजें मैं क्यों बता रही हूँ, क्योंकि जिस तरीके का हमारा अब एग्जाम हो रहा है, है ना, एग्जाम के ट्रेंड्स को फॉलो करते हुए ये सारी चीजें भी हमें पढ़ना क्या है, जरूरी है, पढ़ना पड़ेगा। क्योंकि अगर उन्होंने पूछ लिया तो और हम इसको नहीं पढ़ेंगे तो फिर हम एग्जाम में कर नहीं पाएंगे। ठीक है, ओके, चलिए। सो एशियन गेम को एशियाड के नाम से भी जाना जाता है। हर चार साल पे ये ऑर्गेनाइज किया जाता है। पहली बार 1951 में इंडिया के न्यू दिल्ली में ऑर्गेनाइज किया गया था और तब से लेकर 1978 तक इसको Asian Games फेडरेशन के द्वारा रेगुलेट किया जाता था। 1982 से ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया के द्वारा इसको ऑर्गेनाइज किया जाने लगा और ये जो गेम है इसको रिकॉग्नाइज किया जाता है by the International Olympic Committee और ये second largest multi sport event है आफ्टर द ओलंपिक गेम्स। यहाँ तक आई थिंक कुछ भी डाउट नहीं होगा। और अगर हम इस गेम के मोटो की बात करें तो वो है एवर ऑनवर्ड, है ना, ever onward is the motto of the Asian game. अब यहाँ पर आते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, जो 2026 एशियन गेम है ये कौन सा एडिशन होगा? ट्वेंटियथ एडिशन होगा। इस बार कौन सा एडिशन था? इस बार ये नाइनटीन्थ एडिशन था, है ना। इस बार ये कौन सा एडिशन था? नाइनटीन्थ एडिशन था जो चाइना में ऑर्गेनाइज किया गया, चाइना के हांगझो में। इसके बाद कब होगा ये? 2026 में होगा। और कहाँ पर ऑर्गेनाइज किया जाएगा? जापान में। जापान के आची नागोया में इसको ऑर्गेनाइज किया जाएगा और ये ट्वेंटियथ एडिशन होगा। ठीक है, उसके बाद ये कब होगा? 2030 में। 2030 में ये ट्वेंटी फर्स्ट एडिशन होगा और कौन होस्ट करेगा? कतर दोहा। ठीक है, इसको कतर दोहा में ऑर्गेनाइज किया जाएगा। एंड देन 2034 की अगर हम बात करें तो ये रियाद सऊदी अरबिया में होगा और ये ट्वेंटी सेकेंड एडिशन होगा। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम?
देखिए याद आपको करना है इस बार कौन सा एडिशन था, नाइनटीन्थ एडिशन था, चाइना के हांगझो में इसको ऑर्गेनाइज किया गया था, ठीक है। ये हम लोग डेली पढ़ते आ रहे हैं तो ये तो हमें याद है, बट आपसे एग्जाम में ये पूछा जा सकता है कि नेक्स्ट जो एडिशन है ट्वेंटियथ एडिशन कब, कब होगा, ये ट्वेंटी सिक्स में होगा, कहाँ पर होगा, जापान में। ट्वेंटी फर्स्ट एडिशन कब होगा, थर्टी में होगा, कहाँ पर होगा, दोहा कतर में। ट्वेंटी सेकेंड एडिशन कहाँ पर होगा, आ, सऊदी अरबिया में, कब होगा, ट्वेंटी थर्टी फोर में। आप क्लियरली देख सकते हैं कि हर चार साल पे इसको ऑर्गेनाइज किया जाता है, ठीक है। ये तो हो गया इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपको याद करना है, ये इसमें से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है, एडिशन और ईयर और कहाँ पर ऑर्गेनाइज किया जाएगा, ठीक है। तो इसको बहुत अच्छे से याद कर लीजिएगा, नाइनटीन, ट्वेंटी, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी टू चारों एडिशन आपको याद करने हैं कि कौन सा एडिशन है, कौन से ईयर में होगा और कहाँ पर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अगर हम बात करें तो इंडिया ने पहली बार थ्री फिगर मेडल यानी कि मोर देन हंड्रेड मेडल इन्होंने क्या किया है, अचीव किया है in the seventy two year of history. तो सेवेंटी टू ईयर की हिस्ट्री में इंडिया ने पहली बार मोर देन हंड्रेड मेडल को क्या किया है, अचीव किया है Asian Games में। The women's kabaddi teams win over China marked India's first three figure medal count in the games seventy two year history. आपसे एग्जामिनर पूछ सकता है, है ना, कि वो कौन सा स्पोर्ट है, है ना, कौन सा गेम है जिन्होंने इंडिया को हंड्रेड मेडल दिलाया। तो आंसर क्या होगा, वीमेन्स कबड्डी टीम, इन्होंने चाइना को हराकर ये मेडल, आ, हमारी कंट्री को दिलाया है। तो हंड्रेड मेडल किसने जीता, वीमेन्स कबड्डी टीम ने चाइना को हराकर। इंडिया का जो फाइनल मेडल काउंट है वो कितना है, one hundred seven, more than one more than hundred medal यहाँ पर इंडिया ने जीता है। टोटल कितना इन्होंने जीता है, वन हंड्रेड सेवन, जिसमें से ट्वेंटी एट गोल्ड मेडल है, थर्टी वन सिल्वर है और फोर्टी एट ब्रॉन्ज मेडल है। क्लियर हो गया? हाँ ये है ना, win over Chinese Taipei in the final, यही है। जल्दी बताइए, यहाँ तक क्लियर हो गया? ओके, अब यहाँ पर आते हैं। एशियन गेम की अगर हम बात करें तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये 2022 में होने वाला था, बट कोविड की वजह से पोस्टपोन कर दिया गया और ये 2023 में ऑर्गेनाइज किया गया। एंड दैट्स द रीजन हम इसको Asian Games 2022 बोल रहे हैं, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें तो जो ओपनिंग सेरेमनी है, है ना, यहाँ पर फ्लैग बेरर पूछा जाता है ओपनिंग सेरेमनी और क्लोजिंग सेरेमनी में। तो इसके ओपनिंग सेरेमनी में जो इंडियाज फ्लैग बेरर थी वो कौन थी, हरमनप्रीत सिंह एंड लवलीना बोरगोहेन, ठीक है। तो हरमनप्रीत सिंह एंड लवलीना बोरगोहेन ये ओपनिंग सेरेमनी में फ्लैग बेरर थे। और अगर आपसे क्लोजिंग सेरेमनी में पूछा जाए तो कौन था, पी आर श्रीजेश, ठीक है। तीनों नाम आपको याद करने हैं। ओपनिंग सेरेमनी में कौन था, हरमनप्रीत सिंह एंड लवलीना बोरगोहेन। और, और अगर आपसे क्लोजिंग सेरेमनी में पूछा जाए तो पी आर श्रीजेश ये फ्लैग बेरर थे, India's flag bearer in the closing ceremony, okay.
Is that clear? Okay, अब नेक्स्ट बात करते हैं। टोटल 45 नेशन ने पार्टिसिपेट किया था, सबका नाम याद करने की कोई जरूरत नहीं है, बस आपको नंबर पता होना चाहिए कि 45 nation regions whose NOCs are wait recognised by the OCA compete at the Asian game. तो मतलब टोटल 45 नेशन ने इसमें क्या किया था, पार्टिसिपेट किया था। नाम याद करने की जरूरत नहीं है ना, आपको इतना नाम याद होगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर आते हैं, एम्बलेम की अगर हम बात करें तो ये जो हम देख रहे हैं क्लियरली ये क्या है, ये एम्बलेम है, मतलब heart to heart at the rate future, ठीक है। ये क्या है, ये एम्बलेम है किसका, Asian Games का। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट मैस्कट है ना, मैस्कट एग्जाम में पूछा जाता है। अगर हम मैस्कट की बात करें तो तीन मैस्कट हैं, क्या, चेनचेन, कॉन्ग कॉन्ग एंड लियान लियान, है ना। ये क्या है, ये एशियन गेम का मैस्कट है। सो चेनचेन, कॉन्ग कॉन्ग एंड लियान लियान ये क्या है, ये मैस्कट है हांगझोउ एशियन गेम का। अभी तक हम लोग ये सारी चीजें सुन रहे थे, अब हम लोग चाइनीज बोलने लगेंगे। ये एशियन गेम पढ़ने के बाद ना थोड़ी देर में हम लोग चाइनीज बोलने लगेंगे। सो चेनचेन, कॉन्ग कॉन्ग एंड लियान लियान ये क्या है, ये एशियन गेम का मैस्कट है, याद रखिएगा, ठीक है। मैस्कट से रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। और अब आते हैं यहाँ पर, ये मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता दिया था कि हरमनप्रीत सिंह और लवलीना बोरगोहेन ये इंडियाज फ्लैग बीरर थे एशियन गेम में ड्यूरिंग द ओपनिंग सेरेमनी, ठीक है। मेडल स्टैंडिंग की बात करें, medal tally की, तो टॉप पर कौन है, रिपब्लिक ऑफ चाइना, है ना। टॉप पर कौन है, चाइना। सेकंड पर कौन है, जापान। थर्ड पर कौन है, रिपब्लिक ऑफ कोरिया। और फोर्थ पर है भारत, दैट इज इंडिया, ठीक है। अगर हम बात करें टोटल मेडल की तो चाइना ने 383 मेडल जीते हैं, बहुत कम है ना, 383 मेडल। जापान की बात करें तो 188, कोरिया ने 190 और इंडिया ने 107 मेडल्स जीते हैं, जिसमें से इंडिया का हमें पता है 28 गोल्ड था, 38 सिल्वर था और 41 ब्रॉन्ज मेडल इंडिया ने जीते हैं। और चाइना की अगर हम बात करें तो इन्होंने टोटल 201 गोल्ड मेडल जीता है, जापान ने 52 गोल्ड मेडल जीता है, रिपब्लिक ऑफ कोरिया ने 42 गोल्ड मेडल जीता है और इंडिया ने 28 गोल्ड मेडल जीता है। टॉप 5 याद रखिएगा, फर्स्ट पर कौन है, रिपब्लिक ऑफ चाइना, सेकंड पर जापान, थर्ड पर रिपब्लिक ऑफ कोरिया, फोर्थ पर इंडिया एंड फिफ्थ पर कौन है, उज्बेकिस्तान, ठीक है। Is that clear? Okay, चलिए ये सिक्स्थ पर चाइनीज तैपेई हैं जिनको इंडिया ने हराकर हंड्रेड मेडल जीता था। ओके, अब आते हैं यहाँ पर, ये आपको पूरा नहीं याद करना है, है ना, कि किस स्पोर्ट में कितने गोल्ड, कितने सिल्वर, कितने ब्रॉन्ज, कितने टोटल मेडल जीते, ये आपको याद नहीं करना है। पीडीएफ में आपको लिस्ट मिल जाएगी, आप देख जरूर लेना, बट पूरा याद नहीं करना है। याद क्या करना है, देखिए सबसे ज्यादा मेडल है ना, सबसे ज्यादा मेडल किसमें जीता है, एथलेटिक्स में। इंडिया ने सबसे ज्यादा मेडल एथलेटिक्स में जीता है, दैट इज 29, है ना। इन्होंने टोटल कितने मेडल जीते हैं, 29 मेडल जीते हैं। ओके, अगर हम यहाँ पर सभी इवेंट्स के देखें तो सबसे ज्यादा मेडल इंडिया ने किसमें जीता है, सबसे ज्यादा इन्होंने एथलेटिक्स में। जस्ट वेट अ सेकेंड।
एक सेकेंड आप लोग थोड़ा रुक जाइए। ओके चलिए, सो यहाँ पर सबसे ज्यादा मेडल इन्होंने किस में जीते हैं? एथलेटिक्स में, टोटल 29 है, ठीक है। और उसके बाद सेकंड पर कौन है? शूटिंग। शूटिंग में इन्होंने टोटल 22 मेडल जीते हैं। अब हम बात करते हैं गोल्ड मेडल की कि सबसे ज्यादा गोल्ड मेडल इन्होंने किस में जीता है। तो सबसे ज्यादा गोल्ड मेडल इन्होंने जीता है शूटिंग में, that is 7 gold medal. और उसके बाद सेकंड पर एथलेटिक्स है 6 गोल्ड मेडल एंड थर्ड पर आर्चरी है। तो आपको सिर्फ इतना याद करना है। ओवरऑल अगर हम बात करें तो सबसे ज्यादा मेडल इन्होंने एथलेटिक्स में जीता है, दैट इज 29, ठीक है, ये याद हो गया। सेकंड पर शूटिंग है और सबसे ज्यादा गोल्ड मेडल इन्होंने किस में जीता है? शूटिंग में, कितना? 7, ठीक है, ये सबसे पहले लिखा हुआ है। तो सबसे ज्यादा गोल्ड मेडल इन्होंने शूटिंग में जीता है और सबसे ज्यादा मेडल टोटल इन्होंने किसमें जीता है? एथलेटिक्स में, जिसमें 6 gold, 14 silver and 9 bronze medal है। ओके, ये जरूर याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जा सकता है कि एशियन गेम में इंडिया ने सबसे ज्यादा मेडल कौन से स्पोर्ट में जीता है और सबसे ज्यादा गोल्ड मेडल किसमें जीता है। तो एथलेटिक्स और शूटिंग दोनों याद करना है। तो ओवरऑल टोटल इन्होंने 107 मेडल जीते हैं, जिसमें से 28 गोल्ड है, 38 सिल्वर है और 41 ब्रॉन्ज है। ओके, जो की पॉइंट्स मैं आपको बता रही हूँ वो की पॉइंट्स आप लोगों को याद भी कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि मैं वही बता रही हूँ जो आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। अब यहाँ पर आते हैं गोल्ड मेडल को, जितने भी गोल्ड मेडल हैं उसको एक बार हम लोग देख लेते हैं और ठीक है, उसको एक बार हम लोग देख लेते हैं कि किसमें इंडिया ने गोल्ड मेडल जीता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं मेंस कबड्डी टीम की। मेंस कबड्डी टीम ने इंडिया ने गोल्ड मेडल जीता। अब अगर मेंस कबड्डी टीम ने इंडिया ने गोल्ड मेडल जीता तो वीमेंस कैसे पीछे रह सकती हैं, है ना। तो वीमेंस ने भी कबड्डी टीम, जो वीमेंस कबड्डी टीम है, इन्होंने भी क्या किया, गोल्ड मेडल जीता। हमारी छोरियां छोरों से कम है कि, है ना। तो जब मेंस कबड्डी टीम ने जीता तो वीमेंस कबड्डी टीम ने भी जीता यहाँ पर गोल्ड मेडल, ये तो हमें याद हो गया। Gold for squash team, main जो मेंस टीम इवेंट था इन स्क्वैश, इसको भी, आ, इसमें भी हमारी कंट्री ने क्या जीता है, गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है, ये भी हो गया। नेक्स्ट स्क्वैश मिक्स्ड डबल, अगर हम स्क्वैश की बात करें मिक्स्ड डबल में तो यहाँ पर दीपिका पल्लिकल और हरिंदर पाल सिंह ने गोल्ड मेडल जीता था। मेंस हॉकी टीम की बात करें तो मेंस हॉकी टीम ने भी कौन सा मेडल जीता है, गोल्ड मेडल जीता है। मैं ये, मैं सिर्फ आपको गोल्ड मेडल बता रही हूँ, एक बार अगर आप पढ़ लेंगे है ना तो आपके माइंड में रहेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर एग्जाम में क्वेश्चन के फॉर्म में उन्होंने पूछ लिया तो एटलीस्ट आपके माइंड में रहेगा ना कि हाँ ये इमेज मैंने देखी थी और ये मैंने पढ़ा था। बट इसके लिए रिवीजन आपको करना पड़ेगा, ओके, रिवीजन जरूर कर लीजिएगा। दिस वन इज इंपॉर्टेंट, ये दोनों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दोनों इंपॉर्टेंट क्यों है? जैवलिन थ्रो, अगर हम जैवलिन थ्रो की बात करें तो मेंस का तो हमें पता है नीरज चोपड़ा जी ने गोल्ड मेडल जीता था। विमेंस की अगर हम बात करें है ना, तो विमेंस जैवलिन थ्रो में अन्नू रानी ने भी गोल्ड मेडल जीता था और ये पहली फीमेल है, है ना, जिन्होंने जैवलिन थ्रो में क्या किया है, गोल्ड मेडल जीता है। तो इनका नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जैवलिन थ्रो में मेल में नीरज चोपड़ा ने जी, नीरज चोपड़ा जी ने जीता है और वीमेन में अन्नू रानी ने जीता है, ठीक है, याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट बात करते हैं Four into four hundred relay final, तो इसमें भी इंडिया ने गोल्ड मेडल जीता है। और अगर टेनिस मिक्स्ड डबल्स की बात करें तो इसमें भी इंडिया ने गोल्ड मेडल जीता है। Okay, next is shot put, है ना। मेंस शॉट पुट फाइनल की बात करें तो तजिंदर पाल सिंह तूर जी ने गोल्ड मेडल जीता है और मेंस 3000 मीटर स्टीपल चेस में भी अविनाश साबले जी ने इंडिया को गोल्ड मेडल दिलाया है। आपको ये याद करना है, स्पोर्ट की बात कर रहे हैं आप, स्पोर्ट और नाम याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट बात करते हैं इक्वेस्ट्रियन की, है ना। इक्वेस्ट्रियन में भी हम जो टीम है, टीम है, है ना, ड्रेसेस टीम फाइनल, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता। और वीमेन 5000 मीटर फाइनल में भी पारुल चौधरी ने इंडिया को गोल्ड मेडल दिलाया है। Next men's cricket and women's cricket, ये दोनों याद करना है। फिर वही हमारी छोरियां छोरों से कम है कि अगर मेंस क्रिकेट में इन लोगों ने गोल्ड मेडल जीता तो क्या women's cricket team gold medal नहीं जीतती, ये पीछे कैसे रह जाती? तो हमारी जो वीमेंस क्रिकेट टीम है इन्होंने भी इसमें क्या किया है, गोल्ड मेडल जीता है Asian Games में। दो यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है, एक तो आपका ये हो गया क्रिकेट वाला, दूसरा जैवलिन थ्रो वाला, है ना, ये दो आप जरूर याद रखिएगा। अब बात करते हैं, आ, करते हैं आर्चरी विमेंस कंपाउंड की, है ना। तो इसमें ने, आ, इसमें ज्योति सुरेखा ने इंडिया को गोल्ड मेडल दिलाया और बैडमिंटन मेंस डबल्स में इंडिया को गोल्ड मेडल जीता है by Satwik and Chirag. And next one is archery mix team में भी गोल्ड मेडल मिला है ज्योति और ओजस के द्वारा, और सिंगल में भी आर्चरी में ओज, आ, ओजस ने गोल्ड मेडल जीता था, ठीक है। And next one is archery men's compound में भी गोल्ड मेडल मिला है और आर्चरी विमेंस कंपाउंड टीम को भी गोल्ड मेडल जीता है। मतलब आर्चरी में डबल्स में भी, सिंगल्स में भी, मेंस और विमेंस चारों में इन्होंने क्या किया है, इंडिया ने गोल्ड मेडल जीता है। शूटिंग की अगर हम बात करें तो 10 metre air rifle men's event में इंडिया ने गोल्ड मेडल जीता है और 10 मीटर एयर पिस्टल टीम भी, इसमें भी इंडिया ने गोल्ड मेडल जीता है। अभी आप लोगों को थोड़ा सा बोरिंग लग रहा होगा, but don't worry, question answer भी आने वाला है। हम इसको पढ़ रहे हैं तो क्वेश्चन आंसर करेंगे तो रिवीजन हो जाएगा। ओके, अभी आप बस याद करते हुए चलिए। शूटिंग की अगर हम बात करें तो 10 मीटर एयर पिस्टल में पलक ने इंडिया को गोल्ड मेडल दिलाया था और शूटिंग में ही 50 metre rifle 3 position men's team में इंडिया ने गोल्ड मेडल जीता है। चलिए मुझे अब जल्दी से अभी बता दीजिए, अभी मैंने आपको बताया था कि इंडिया ने गोल्ड मेडल सबसे ज्यादा किसमें जीता है, सबसे ज्यादा गोल्ड मेडल इंडिया ने किसमें जीता है, कौन से स्पोर्ट में इंडिया ने गोल्ड मेडल सबसे ज्यादा जीता है, अभी जस्ट मैंने आप लोगों को याद कराया था। Shooting 50 metre rifle 3 position women's में सिफ्त कौर शामरा ने इंडिया को गोल्ड मेडल दिलाया और शूटिंग में ही 25 मीटर पिस्टल विमेंस टीम में इंडिया ने गोल्ड मेडल जीता है। क्विकली मुझे आंसर बताइए, सबसे ज्यादा गोल्ड मेडल इंडिया ने किसमें जीता है? दोनों क्वेश्चन पूछ लेती हूँ, ये जो कंफ्यूज हो रहे हैं ना आप लोग, टोटल मेडल सबसे ज्यादा इंडिया ने किसमें जीता है और सबसे ज्यादा गोल्ड मेडल इंडिया ने किसमें जीता है, आई थिंक अब आप लोग बता देंगे। चलिए शूटिंग की बात करें तो मेंस ट्रैप टीम, इन्होंने भी इंडिया को गोल्ड मेडल दिलाया है, ठीक है।
मैंने क्या पूछा? मैंने पूछा इंडिया ने सबसे ज्यादा गोल्ड मेडल किसमें जीता है और टोटल मेडल सबसे ज्यादा किसमें जीता है? आप लोगों ने ध्यान से पढ़ा नहीं, ध्यान से सुना नहीं। टोटल और गोल्ड दोनों मैंने अलग-अलग बताया था। Total athletics, okay very good. और सबसे ज्यादा गोल्ड मेडल किसमें जीता है? शूटिंग, एग्जैक्टली, यही तो इतनी देर से मैं पूछ रही हूँ। और जितने भी हमने गोल्ड मेडल की लिस्ट पढ़ी उसमें बार-बार शूटिंग का ही नाम तो आ रहा था। चलिए अब यहाँ पर आते हैं, क्वेश्चन आंसर अब हम लोग करेंगे और जल्दी से आप लोग आंसर बताइएगा। Who will be the official sponsor of the Indian contingent for the 19th Asian Games 2022? Tata, Mahindra and Mahindra, Amul, Haldiram, none of these. इसका आंसर क्या होगा? Who will be the official sponsor of the Indian contingent for the 19th Asian Game 2022? कुछ लोग टाटा बता रहे हैं, कुछ लोग महिंद्रा एंड महिंद्रा बता रहे हैं, और बाकी लोग कुछ तो बताइए, पढ़ा तो होगा ना, पढ़ाया भी था जब स्टार्टिंग हुई थी एशियन गेम की, तब मैंने आपको करंट अफेयर की क्लास में पढ़ाया था। चलिए एग्जैक्टली डिस्ट्रीब्यूट हैप्पीनेस, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है अमूल, है ना। Amul is the right answer. Next question is Aman Sehrawat won bronze medal in Asian Games, he is related to which sport? आपको बताना है अमन शेरावत जिन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था एशियन गेम में, वो कौन से स्पोर्ट से बिलोंग करते हैं? Wrestling, tennis, squash, table tennis, cricket. इसका आंसर क्या होगा? अमन शेरावत जिन्होंने Asian Games में ब्रॉन्ज मेडल जीता था, ये कौन से स्पोर्ट से बिलोंग करते हैं? इसका आंसर क्या होगा, जल्दी बताइए। ओके वेरी गुड, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है wrestling. So wrestling is the right answer. Very well done Vikas, world's nature, Bhanu, violet ever garden, very well done. Next question is after how many year India got medal in men's single badminton in at the Asian game? आपको बताना है कितने साल के बाद इंडिया ने मेंस सिंगल्स बैडमिंटन में मेडल जीता है। 43, 41, 45, 42, 50। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर क्या होगा? एशियन गेम में मेंस सिंगल्स बैडमिंटन में इंडिया ने कितने साल के बाद मेडल जीता है?
Very good, after 41 year, है ना, 41 ईयर के बाद इंडिया ने मेडल जीता है। इस टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। Next one is Aditi Swami won bronze medal in the Asian Games, she belongs to which state? ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि लाइक जो भी विनर है, है ना, लाइक यहाँ पर इन्होंने बता दिया कि अदिति स्वामी ने एशियन गेम में ब्रॉन्ज मेडल जीता था। अब वो आपसे ये पूछ रहे हैं कि वो कौन से स्टेट से बिलोंग करती हैं, है ना, जो हमने पढ़ा था वो तो ये पूछ ही नहीं रहे हैं, ये पूछ रहे हैं कि ये कौन सी स्टेट से बिलोंग करती हैं। तमिलनाडु, महाराष्ट्र, तेलंगाना, बिहार, उत्तर प्रदेश। इसका आंसर क्या होगा? Okay, very good, Maharashtra is the right answer. चलिए next question is which of the following is true statement about India's performance at the 2022 Asian Game. ठीक है, इसको बहुत अच्छे से पहले एक एक पॉइंट पढ़िएगा एंड देन आंसर बताइएगा। India won its best ever medal haul at the Asian Game. Jyothi Surekha won gold in women's compound archery for India at the 2022 Asian Games. India won gold medal in kabaddi and reached the 100 medal mark at the 2022 Asian Games. All of the above, none of these. इसका आंसर क्या होगा बताइए, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है related to India's performance at the 2022 Asian Games? Exactly all of the above is the right answer. इसमें से सभी ऑप्शंस क्या हैं, करेक्ट हैं। Next question is which team has won gold medal in the men's cricket category at Asian Games 2023? अभी जस्ट बताया था मैंने, इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, श्रीलंका, ऑस्ट्रेलिया। आपको बताना है मेंस क्रिकेट कैटेगरी में गोल्ड मेडल किसने जीता? इंडिया, है ना, India is the right answer. Next question is Sonam Malik bagged bronze medal in the women's freestyle 62 kg category at the Asian Games. She belong to which state? ये कौन से स्टेट से बिलोंग करती हैं? सोनम मलिक ने Asian Games 2023 में महिलाओं की फ्री स्टाइल 62 केजी कैटेगरी में इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता। आपको बताना है ये कौन से स्टेट से बिलोंग करती हैं? हरियाणा, उत्तर प्रदेश, पंजाब, न्यू दिल्ली, बिहार। इसका आंसर क्या होगा? Okay, very well done, Haryana is the right answer. इसका जो करेक्ट आंसर है वो है Haryana. Next one is Indian men's archery recurve team finishes with historic silver medal at the Asian Games 2023. Who was not in the team? आपको बताना है कि जो Indian men's archery recurve team है जिन्होंने हिस्टोरिक सिल्वर मेडल जीता Asian Games 2023 में, इनमें से कौन उस टीम में नहीं था? तुषार शेलके, अतनु दास, धीरज बोम्मा देवरा, मनु भाकर, नन ऑफ दीज। कौन नहीं था ये आपसे पूछा गया है, इस टीम में कौन नहीं था? सब लोग आंसर क्यों नहीं बता रहे हैं? बस दो तीन लोग ही आंसर बता रहे हैं, सब लोग आंसर बताइए।
सो मनु भाकर है ना, Manu Bhaker was not in the team. Next question is India has beaten which country to win gold in the compound men event in archery at Asian Games 2023? आपको बताना है एशियन गेम में इंडिया ने किस कंट्री को हराकर गोल्ड मेडल जीता था in compound men event in archery. Australia, South Korea, Pakistan, Japan, China. इसका आंसर क्या होगा? Okay, very good, South Korea is the right, right answer. इसका जो करेक्ट आंसर है वो है South Korea. Next one is Deepika Pallikal and Harinder Pal Sandhu is related to which sport? आपको बताना है दीपिका पल्लिकल और हरिंदर पाल संधू ये कौन से स्पोर्ट से रिलेटेड हैं? Tennis, cricket, squash, table tennis, football. इसका आंसर क्या होगा? दीपिका पल्लिकल एंड हरिंदर पाल संधू ये कौन से स्पोर्ट से रिलेटेड हैं? Tennis, cricket, squash, table tennis, football. Okay, squash is the right answer. Very well done Bhanu, Violet Evergarden, Raghavendra, very well done everyone. चलिए next question is which of the following person has won gold in men's javelin throw at the 19th Asian Game? इससे इजी कोई क्वेश्चन हो सकता है? नीरज चोपड़ा, किशोर कुमार जेना, रॉड्रिक जेनकीडीन, जाकोब वॉटलिच, अनु रानी। इसका आंसर क्या होगा? Exactly Neeraj Chopra is the right answer. Next question is India secured the gold medal in the which relay race format at the 19th Asian Game? ये अभी जस्ट मैंने पढ़ाया था। हाँ, एवरीवन नो, सबसे इजी क्वेश्चन आज का यही था। चलिए इसका आंसर क्या होगा? Four into hundred metre, four into two hundred, four into three hundred, four into four hundred metre, none of these. अभी जब मैंने इमेज दिखाई थी ना, नीचे लिखा हुआ था, मैंने उसको अंडरलाइन भी किया था। क्या होगा answer? Very well done, four into four hundred meter is the right answer. So very well done World's Nature, Raghavendra, Violet Evergarden, Bhanu, Nitin. यही चार पांच नाम बार बार रिपीट हो रहे हैं, आप लोगों को नहीं लग रहा है कि आपका भी नाम आना चाहिए, मैं आप लोगों का भी नाम लूं? तो सब लोग कमेंट करके बताइए ना आंसर। ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, या तो सही बताएंगे या तो गलत बताएंगे, इसके अलावा कुछ हो सकता है? अगर आप सही बताएंगे तो आपको आंसर आता है, अगर आप गलत बताएंगे तो आपको याद रहेगा कि जब क्लास में मैंने ये इस क्वेश्चन का आंसर बताया था तो मेरा गलत हो गया था, ये नहीं ये वाला आंसर होगा, तो फायदा उससे आपका ही होने वाला है, है ना। तो सभी लोग आंसर कॉमेंट करके बताइए, सिर्फ तीन चार लोगों के कॉमेंट करने से कुछ नहीं होगा। चलिए, in the Asian Games Lovlina Borgohain lost the Li Qian and finished with a silver medal. Which nation does Li Qian belongs to? China, South Korea, Japan, Russia, Pakistan. इसका आंसर क्या होगा? मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ कि इस बार मुझे कोई नया नाम पढ़ने को मिलेगा। सभी लोग कमेंट करके बताइए क्या होगा। गलत या सही दो में से कोई एक ही आंसर बताएंगे, एटलीस्ट नया नाम दिखे तो। सही होगा गलत होगा मैं नाम लूंगी, मुझे एक नया नाम देखना है यहाँ पर।
Okay, very well done. So China is the right answer और करेक्ट आंसर बताया है world's nature, Bhanu, Pradeep, violet ever garden, Raghavendra, Nitin, world's nature, Anushka. Very well done Anushka. चलिए China is the right answer. Next question is which of the following person has won the gold in women's 10 meter air pistol in Asian Games 2022? आपको बताना है इनमें से किसने women's 10 metre air pistol में गोल्ड मेडल को जीता था। Palak Gulia, Esha Singh, Kishmala Talat, more than one of the above, none of the above. Answer बताइए। नहीं नहीं, अपना नाम चेंज करके नहीं आना है। नए लोगों का मतलब कि जो लोग क्लास में है बट कमेंट नहीं कर रहे हैं, ये कहने का मतलब है, ये नहीं कि आप लोग अपना नाम चेंज कर लें। ओके, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है Palak Gulia. So very well done Vikas, Bhanu, Raghavendra, Nitin, Pradeep, world's nature, very well done everyone. चलिए next question is in Asian Games 2022 Tajinder Pal Singh Toor wins gold in shot put with how many metre throw? कितने मीटर थ्रो के साथ ताजिंदर पाल सिंह जी ने गोल्ड मेडल जीता था शॉट पुट में? 20.18 metre, 20.36 metre, 19.97 metre, more than one of the above, none of the above. ये तो होगा ही नहीं है ना, दो बार तो उन्होंने थ्रो किया नहीं होगा। And this one is important. चलिए बताइए इसका आंसर क्या होगा। This question is important, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। हाँ, 20 पॉइंट आगे आगे ब्लैंक कर दिया मैम, आगे जो भी होगा आप समझ लीजिएगा। 20.36 metre is the right answer. Very well done Nitin. ठीक है, so 20.36 metre is the right answer. Next question is Annu Rani clinches gold in women's javelin in Asian Games 2022. She hails from which state? Annu Rani, इन्होंने जैवलिन थ्रो में विमेंस कैटेगरी में गोल्ड मेडल जीता था। ये कौन सी स्टेट से बिलोंग करती हैं? Madhya Pradesh, Uttar Pradesh, Andhra Pradesh, Rajasthan, Tamil Nadu. Very well done, UP is the right answer. So very well done Nitin, Pradeep, Bhanu, Raghavendra, Vikas, world's nature, violet. कुछ नए नाम आएंगे? एक बार आया नया नाम, दोबारा फिर आप लोग रुक गए। सभी लोग आंसर बताइए। Which of the following pair wins archery mixed team compound gold in Asian Games 2022? आपको बताना है कि इनमें से कौन से पेयर ने आर्करी मिक्स्ड टीम कंपाउंड में गोल्ड मेडल जीता था। Aditi Gopichand Swami and Ojas Praveen, Rahul Banerjee and Deepika Kumari, Abhishek Verma and Bombayla Devi, Jyothi Surekha and Ojas Praveen, none of these. बहुत इजी है, अभी मैं बताऊंगी इजी क्यों है। एग्जैक्टली ज्योति सुरेखा एंड ओजस प्रवीण, आपको याद है दोनों इमेज बगल बगल में थी, एक में ज्योति सुरेखा और ओजस जी थे और सिंगल वाले में ओजस थे, और मैंने आपको वो अंडरलाइन करके सर्कल करके बताया भी था, है ना, कि ये डबल्स में भी इन्होंने जीता है और सिंगल्स में भी ओजस प्रवीण ने जीता है। अभी जस्ट मैंने आपको बताया था।
Next question is, in the 2022 Asian Games, Parul Chaudhary won the gold medal in the women's 5000 meter event. From which city in Uttar Pradesh does they originate? इसका आंसर क्या होगा? पारुल चौधरी ये कहाँ से बिलोंग करती हैं? मेरठ, आगरा, अयोध्या, कानपुर, गोंडा। बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Meerut, Agra, Ayodhya, Kanpur, Gonda. Very well done Chandrashekhar. इसका जो करेक्ट आंसर है वो है Meerut. So Meerut is the right answer. Very well done world's nature. Next question is, which of the following pairs win tennis mixed doubles gold in Asian Games 2022? आपको बताना है आ, इनमें से कौन से पेयर ने टेनिस मिक्स्ड डबल्स में गोल्ड मेडल जीता? Rohan Bopanna, Rutuja Chung Hao Huang and In Shu Liang, Sumit Nagal and Ankita Rani, Rohan Bopanna, Yuki Bhambri, none of these. इसका आंसर क्या होगा? Very good, Rohan Bopanna and Rutuja Bhosle is the right answer. So Bhanu, violet green, ever garden, आपका नाम क्या है? Violet ever garden. Anushka, Vikas, world's nature, Pradeep, very well done. Next question is, which of the following person won the gold in men's 3000 meter steeplechase in Asian Games 2022? Paan Singh Tomar, Madan Singh, Avinash Sable, Naveen Kumar, Dutee Chand. इसका आंसर क्या होगा? नवीनथा पुरुषोत्तमम, ये आपका नाम है नवीनथा Purushottamam. Okay, very well done. इसका जो करेक्ट आंसर है वो है अविनाश साबले, है ना? Avinash Sable is the right answer. Next question is, which of the following person became the first women's golfer to win a medal in Asian Games in its 19th edition? आपको बताना है इनमें से कौन से पर्सन पहली वीमेन गोल्फर बनी है जिन्होंने Asian Games में मेडल जीता है। Smriti Mehra, Diksha Dagar, Vani Kapoor, Aditi Ashok, none of these. Okay, very good, Aditi Ashok is the right answer. इसका जो करेक्ट आंसर है वो है Aditi Ashok. Next one is, which one of the following individuals was not a part of the team that won the gold medal in the trap men's team event at the Asian Games 22? आपको बताना है इनमें से कौन उस टीम का पार्ट नहीं है जिन्होंने ट्रैप मेंस टीम इवेंट में गोल्ड मेडल जीता था। पृथ्वीराज टोंडीमन, किनान चेनाई, जोरावर सिंह संधू, ऐश्वर प्रताप सिंह तोमर, बोथ 1 एंड 2। क्या होगा आंसर?
Okay, so Aishwarya Pratap Singh Tomar is the right answer. Very well done Nitin, world's nature, Bhanu, Pradeep and Violet Ever Garden, very well done. Next question is which of the following Indian origin wins Singapore's first athletic Asian Games gold in 49 years in Asian Game 2022? आपको बताना है कि एशियन गेम 2022 में निम्नलिखित में से किस भारतीय मूल ने 49 ईयर में सिंगापुर का पहला एथलेटिक्स एशियन गेम में गोल्ड मेडल जीता है? दलजीना पूनम गिल, रिया दोषी, शांति परेरा, अनीता कपूर, पिंकी दुलाई। इसका आंसर क्या होगा? Okay, Shanti Pereira is the right answer. इसका जो करेक्ट आंसर है वो है शांति परेरा। आंसर किसने करेक्ट बताया? भानु ने। Very well done Bhanu, Nitin. Okay, next question is how many Indians represented India for League of Legend game at Asian Games in Hangzhou? आपको बताना है हांगझो में Asian Games में लीग ऑफ लेजेंड्स गेम के लिए कितने इंडियन ने इंडिया को रिप्रेजेंट किया? 6, 9, 8, 10, नन ऑफ दीज। इसका आंसर क्या होगा? 6, 9, 8, 10, none of these. Okay, very good, 6 is the right answer. So very well done Bhanu, Anushka, Pradeep, world's nature, Haryanvi Malang, Violet Ever Garden, Urvesh, Urvesh, okay, Nitin, very good. Next question is Indian women's squash team won bronze medal after losing from which of the following team? आपको बताना है जो इंडियन वुमेन्स स्क्वैश टीम है उन्होंने किस टीम से हारने के बाद ब्रॉन्ज मेडल जीता था? Netherland, Hong Kong, Chinese Taipei, Australia, Brazil. इसका आंसर क्या होगा? Okay, very good, Hong Kong is the right answer. So very well done Raghavendra, Bhanu, very good. Next question is which of the following person won gold in women's 10 meter air pistol in Asian Games 2022? आपको बताना है इनमें से कौन से पर्सन ने women's 10 मीटर एयर पिस्टल में गोल्ड मेडल जीता है? पलक गुलिया, ईशा सिंह, किशमाला तलत, मनु भाकर, ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर। क्या होगा इसका answer? Okay, Palak Gulia is the right answer, है ना? Palak Gulia is the right answer. Very well done Bhanu, Anushka, world's nature, Nitin, Pradeep, Raghavendra, Violet Evergreen, Haryanvi Malang. Okay, very well done. Which of the following members was not a part of the women's 25 meter pistol team event that secured gold in the Asian Games 2022? आपको बताना है जो women's 25 मीटर पिस्टल टीम है, है ना, जिसमें गोल्ड मेडल जीता था, उस टीम में कौन इसका पार्ट नहीं है? मनु भाकर, रिदम शांगवान, ईशा सिंह, शिफ्ट कौर सामरा, बोथ 1 एंड 2। हाँ, आंसर शो कर गया था, है ना, लीक हो गया आंसर। चलिए प्लस वन मार्क्स मिल गए आप लोगों को, प्लस वन। शिफ्ट कौर सामरा, है ना, Sift Kaur Samra is the right answer.
Next question is India's equestrian races team wins gold after how many years in Asian Game 23? Bharat की घुड़सवारी ड्रेसेस टीम ने एशियन गेम 2023 में कितने साल के बाद गोल्ड मेडल जीता? 43, 41, 45, 42, नन ऑफ दीज। इसका आंसर क्या होगा? हाँ जी, उन्होंने इंडिविजुअल में गोल्ड मेडल जीता था, एग्जैक्टली। चलिए, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है 41, है ना। So very well done world's nature, Bhanu, Haryanvi, Anushka, Pradeep, Nitin, Raghavendra, Urvesh. Okay, very well done. Next question is Indian women's cricket team defeated which team in the final to win a gold medal in the Asian Games 23? Nepal, Sri Lanka, Australia, Pakistan, South Africa. आपको बताना है एशियन गेम में भारत की जो महिला क्रिकेट टीम है, है ना, उन्होंने किस टीम को हराकर गोल्ड मेडल जीता था? वेरी गुड, श्रीलंका। तो Sri Lanka is the right answer. Aishwarya Pratap Singh Tomar is related to which of the following sport? Archery, shooting, javelin throw, cricket, shot put. बहुत इजी क्वेश्चन है। ऐश्वर्य प्रताप सिंह इनमें से कौन से स्पोर्ट से रिलेटेड हैं? Archery, shooting, javelin throw, cricket, shot put. Very good, shooting is the right answer. ये दूसरा सबसे इजी क्वेश्चन था, है ना। Okay, so very well done Haryanvi, Bhanu, Nitin, Violet, world's nature, Anushka, Pradeep, Urvesh, very well done. चलिए, who conceived the Asian game movement? आपको बताना है जो एशियन गेम आंदोलन है इसकी कल्पना किसके द्वारा की गई थी? प्रोफेसर जी डी सोंधी, पटियाला के जो Maharaja Yadavindra Singh of Patiala, M C Dhawan, Mrs Prakash Dhawan, none of them. इसका आंसर क्या होगा? पोल के थ्रू क्विज करना है आप लोगों को, ठीक है, मैं ट्राई करूंगी पोल के थ्रू क्विज क्रिएट करने का। ओके, इसका आंसर क्या होगा? Very good, professor G D Sondhi is the right answer. चलिए, where was the first Asian game held? जो पहला एशियन गेम है ये कहाँ पर हुआ था? Manila, Jakarta, New Delhi, Tokyo, Shanghai. Starting में बताया था मैंने, Manila, Jakarta, New Delhi, Tokyo, Shanghai. Answer क्या होगा? हाँ जी, New Delhi is the right answer. जो पहला एशियन गेम हुआ था ये न्यू दिल्ली में हुआ था। ईयर बता दीजिए, अभी स्टार्टिंग में मैंने आपको ईयर बताया था कौन से ईयर में हुआ था, ठीक है। Okay, the motto of the Asian game, Asian game का मोटो क्या है? Fast forward, ever onward, always forward, forward and forward, none of them. तेजी से आगे बढ़ना, सदैव आगे, हमेशा आगे, आगे और आगे, इनमें से कोई नहीं। 1951, very well done everyone. Okay, so इसका जो करेक्ट आंसर है वो है एवर ऑनवर्ड, है ना। चलिए, and next question is how many medals did India win in the 2023 Asian game? 2023 Asian game में इंडिया ने कितने मेडल जीते हैं? 103, 105, 107, 109, none of these.
Very good, 107 is the right answer. इसका जो करेक्ट आंसर है वो है 107। Deepak Punia is related to which of the following sport? आपको बताना है दीपक पूनिया कौन से स्पोर्ट से बिलोंग करते हैं। Hockey, wrestling, weight lifting, squash, none of these. Deepak Punia कौन से स्पोर्ट से बिलोंग करते हैं? Very well done, wrestling is the right answer. इसका जो करेक्ट आंसर है वो है रेसलिंग। तो ये था हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन Asian Games से रिलेटेड। नोबेल प्राइज आज ही करेंगे, है ना, तो थोड़ा सा आप लोग वेट कर लीजिए। टाइम मैं आप लोगों को ग्रुप में बता दूंगी कि कितने बजे होगा। ये सेशन मिस मत करिएगा क्योंकि ये सेशन आप लोग बहुत एंजॉय करने वाले हैं, क्योंकि ट्रिक के साथ हम याद करेंगे, है ना। तो इस सेशन को बिल्कुल मिस मत करिएगा। जब इवेंट शेड्यूल हो जाएगा मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगी, आप लोग देखिएगा जरूर, और क्लास में ही आपको याद हो जाएगा, ये गारंटी है, ठीक है। तो नोबेल प्राइज वाला सेशन आप लोग मिस मत करिएगा, ग्रुप में मैं लिंक शेयर कर दूंगी जैसे ही फाइनल होगा टाइम। और हाँ जी, साढ़े चार बजे वाली क्लास है, पेड क्लास है, अभी साढ़े चार बजे वो होगी। चलिए, बाकी इस क्लास की पीडीएफ के लिए आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, that is Priya ma'am Testbook. वहाँ पर आपको सभी क्लासेस की पीडीएफ वगैरह मिल जाएंगी। कल नहीं होगा नोबेल प्राइज, नोबेल प्राइज आज होगा, ठीक है, कल नहीं होगा, आज ही होगा सेशन। मैं आप लोगों को लिंक दे दूंगी ग्रुप में, बस ग्रुप में आप लोग अपडेट रहिएगा, ठीक है। चलिए, सो अभी के लिए, हाँ वॉयलेट एग्जैक्टली, अच्छा हुआ आपने मुझे याद दिला दिया। ये अभी ना क्लास एंड होने के बाद कमेंट बॉक्स में, मॉर्निंग करंट अफेयर वाली क्लास में वहाँ पर नीचे कमेंट में कर दीजिएगा कि एडीबी की लिस्ट चाहिए, ठीक है। मैं कल आप कल की क्लास में आपको प्रोवाइड करवा दूंगी, एक्चुअली मैं भूल गई थी इसको। तो मॉर्निंग जो करंट अफेयर वाली क्लास है वहाँ पर नीचे आप कमेंट कर दीजिएगा, तो वो देख के मुझे जब मैं विनर्स का नाम लूंगी तो मुझे याद आ जाएगा, तो मैं ऐड कर लूंगी, ओके। चलिए फिर अभी के लिए फिलहाल बस इतना ही है, बाकी मिलेंगे आपसे नोबेल प्राइज वाली क्लास में। टाइम अभी मुझे नहीं पता, टाइम मैं आपको बता दूंगी। और एक मिनट, क्या फोर पी एम पे दिखा रहा है? Wait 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 wait, हाँ जी चार बजे पंद्रह मिनट बाद, ओके ठीक है। चलिए सो यहाँ पर फाइनल हो गया है, अभी चार बजे है ना, पंद्रह मिनट बाद मैं फिर आपसे मिलूंगी, ओके। तो मिस मत करिएगा, चार बजे फिर मैं आपसे मिलूंगी नोबेल प्राइज़ वाली क्लास में फोर पी एम पर। तो ये क्लास आप लोग मिस मत करिएगा। अभी फिर पंद्रह मिनट बाद मैं आपसे मिलने वाली हूँ, जहाँ पर हम नोबेल प्राइज़ के बारे में पढ़ेंगे और ट्रिक के साथ हम उसको याद करेंगे। तो लिंक मैं अभी ग्रुप में शेयर कर दे रही हूँ आप लोगों को, वहाँ पर फिर मिलते हैं after fifteen minute. Till then bye bye guys, take care, thank you so much.